Hello guys, welcome my channel correct Guru. आज मैं आपके लिए साइंस की नेक्स्ट क्लास लेकर आया हूँ। NVS laboratory attendant exam से रिलेटेड क्लासेस चल रही है। नवोदय विद्यालय Lab attendant का एग्जाम मार्च में होना निश्चित है, तो आज वो क्लास रहेगी जो एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चंस आते रहते हैं, उनसे रिलेटेड ये क्लास रहेगी। और आज से लेकर जब तक एग्जाम नहीं होगा तब तक आपके लिए एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। सभी एग्जाम से रिलेटेड ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे जो हर एग्जाम में आए हुए हैं, और आपके लिए आज की क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, which gas is used in cigarette lighter. ऐसी कौन सी गैस है जो सिगरेट लाइटर के अंदर यूज की जाती है? आपने सिगरेट लाइटर देखा होगा, उनमें कौन सी गैस होती है, इसका राइट आंसर आपको बताना है। ऑप्शन आपके पास ब्यूटेन, मीथेन, प्रोपेन और रेडोन। इसका राइट आंसर क्या आएगा, आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर आएगा ब्यूटेन गैस होती है सिगरेट लाइटर में। सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस होती है? ब्यूटेन गैस। अब आप सोच रहे होंगे कि मीथेन, प्रोपेन और रेडोन्स क्यों नहीं होती, इसका मैं रीजंस बताता हूँ। तो वैसे आपको जनरली पता होना चाहिए कि ब्यूटेन का फार्मूला होता है सी फोर एच टेन। ब्यूटेन का फार्मूला क्या होता है? सी फोर एच टेन। आपको अच्छी तरह इस फॉर्मूले को याद रख लेना है कि ब्यूटेन का फार्मूला होगा सी फोर एच टेन। अब आप मीथेन का फार्मूला भी जान लीजिए। मीथेन का फार्मूला होता है सी एच फोर। मीथेन का फार्मूला क्या होता है? सी एच फोर। आपको ये भी फार्मूला अच्छी तरह याद रख लेना है। प्रोपेन, प्रोपेन का फार्मूला क्या होता है? सी थ्री एच एट। प्रोपेन का फार्मूला होता है सी थ्री एच एट। आपको ये भी फार्मूला याद रखना है। और रेडोन का कोई फार्मूला नहीं होता। रेड-, रेडोन एक गैस होती है और उस गैस का नाम है, रेडोन का सिंबल होता है आर एन। और ये एक नोबल गैस है जो 18वें ग्रुप के अंदर पाई जाती है। आवर्त सारणी के अंदर जो पीरियोडिक टेबल है, जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है, उसमें जो रेडोन गैस है वो एक नोबल गैस के रूप में पाई जाती है, जिसका सिंबल होता है आर एन, रेडोन गैस, जो कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए यूज की जाती है। कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए यूज की जाती है। आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरह याद रख लेना है। तो आपको मैं दोबारा बता देता हूँ, which gas is used in cigarette lighter. एक ऐसी कौन सी गैस है जो सिगरेट लाइटर में यूज होती है? तो आपको इसका राइट आंसर बताना है ब्यूटेन गैस। इसका राइट आंसर क्या आएगा? ब्यूटेन। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें प्रोपेन भी होता है कई बार एग्जाम में। अगर ये क्वेश्चन इस हिसाब से पूछा जाए कि सिगरेट लाइटर में किस गैस का मिक्सर होता है, आप तो इसका आंसर आप बताओगे ब्यूटेन और प्रोपेन का। लेकिन सबसे ज़्यादा मात्रा में 60% तो क्या होती है? ब्यूटेन होती है, और 40% होती है वो प्रोपेन होती है। तो जो ज़्यादा मात्रा में जो, अ, इसका प्रतिशत है, परसेंटेज है, तो वो 60% ब्यूटेन का है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? आपको अच्छी तरह याद रख लेना है, ब्यूटेन इसका राइट आंसर आएगा। अगर आपने एग्जाम में प्रोपेन्स कर दिया तो आपका, अ, ये, ये जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अ, कई बच्चों की ऐसी क्यूरीज थी कि, अ, सर बायलैंग्वेज क्वेश्चंस लेकर आए, तो आज की ये क्लास है वो बायलैंग्वेज है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। और इस चैनल की, इस जो क्लासेस की जो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। तो जितने भी क्वेश्चन है वो करेक्ट गुरु चैनल पे बताए जा रहे हैं आपको। और भी आपको एनसीईआरटी वगैरह या आपको कंप्यूटर अवेयरनेस वगैरह की तैयारी करनी है, आपको एनसीईआरटी कवर करना है, तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और प्ले लिस्ट में जाके उनकी वीडियो को, उनकी क्लासेस को अच्छी तरह से देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, How do you make vegetable fat, ऐसी कौन सी वनस्पति घी किससे बनाया जाता है? How do you make vegetable fat, आपने वेजिटेबल फैट जानते भी होंगे। वेजिटेबल फैट में एक प्रकार से डालडा घी की बात कर रहा हूँ। आपने डालडा घी राग, राग घी के नाम से आता है, कंपनी का एक नाम है राग। डालडा घी जो ज़्यादातर जो मिठाइयाँ वगैरह होती है वो ज़्यादातर इसी घी से बनाई जाती है और ये नुकसानदायक होता है बॉडी के लिए, स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक होता है। तो आपको इसका आंसर बताना है कि how do you make vegetable fat, vegetable fat में क्या, how do you make vegetable fat, वनस्पति घी किससे बनाया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए इसमें चार में से ऑप्शंस क्या आएगा। हीलियम होता है, हीलियम से बनाया जाता है, हाइड्रोजन से बनाया जाता है, नाइट्रोजन से बनाया जाता है या ऑक्सीजन से बनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर आएगा हाइड्रोजन से। हाइड्रोजन से वनस्पति घी बनाया जाता है, वेजिटेबल फैट बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है अब मैं आपको बताता हूँ। इस प्रोसेस को एक नाम दिया गया है हाइड्रोजनीकरण प्रोसेस। हाइड्रोजनीकरण प्रोसेस, हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया हिंदी में होता है, अंग्रेजी में बोलते हैं hydrogenation process, hydrogenation process, hydrogenation process इसका वो नाम होगा। आपने टेंथ क्लास में पढ़ा भी होगा कि हाइड्रोजिनेशन प्रोसेस एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें Unsaturated Hydrocarbon को saturated Hydrocarbon में बदला जाता है। असंतृप्त Hydrocarbon, असंतृप्त Hydrocarbon होते हैं कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड और कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड, द्वि आबंध और त्रि आबंध, ये होते हैं Unsaturated Hydrocarbon, मतलब असंतृप्त Hydrocarbon कहते हैं हिंदी में इसको। ये होता है डबल बॉन्ड वाला alkene और ट्रिपल बॉन्ड वाला होता है एल्काइन। आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरह याद रख लेना है। और इसको फिर संतृप्त वसा में बदला जाता है। और वो गैस कौन सी होती है, जब उसमें गैस गुजारी जाती है उस गैस का नाम होता है हाइड्रोजन गैस। तो इसका राइट आंसर आपको अच्छी तरह याद रख लेना है, इसका राइट आंसर आएगा हाइड्रोजन। इसके अलावा मैं और सभी के फॉर्मूले और सिंबल बता देता हूँ। हीलियम का फॉर्मूला होता है एच ई और यह एक नोबल गैस है और ये अठारहवें वर्ग में पाई जाती है, अठारहवें ग्रुप में, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, आधुनिक आवर्त सारणी में अठारहवें ग्रुप में पाई जाती है हीलियम गैस। हाइड्रोजन का सिंबल आपको पता है एच होता है, नाइट्रोजन का सिंबल एन होता है, ऑक्सीजन का सिंबल ओ होता है। ये आसान है बिल्कुल, तो आपको ये क्वेश्चन भी अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the main element in all organic compound. All organic compound, जितने भी organic compounds हैं उनमें ये बात करें कि जितने भी organic compounds होते हैं, जितने भी रासायनिक यौगिक होते हैं, उनमें जो मेन एलिमेंट क्या होता है, जितने भी कोई भी प्रकार का कंपाउंड बनेगा अगर धरती के ऊपर, कंपाउंड क्या होता है पहले आपको बता देता हूँ। कंपाउंड वो होते हैं दो या दो से अधिक एलिमेंट मिलते हैं तब जाके एक कंपाउंड बनता है। जैसे एग्जांपल मैंने बताया सी एच फोर, ये कंपाउंड है। कौन सा कंपाउंड है? Hydrocarbon compound. कार्बन ये एक है, इसमें हाइड्रोजन कितने हैं? चार है, तो पांच तत्व हो गए, पांच एलिमेंट हो गए, तो क्या बना? एक कंपाउंड बन गया। पांच तत्व होने के बाद में क्या बन गया? एक कंपाउंड बन गया। तो जो मेन एलिमेंट होगा, मतलब कंपाउंड की कल्पना भी नहीं की जा सकती उस एलिमेंट के बगैर। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? उसका राइट आंसर आपको बताना है, नाइट्रोजन आएगा, ऑक्सीजन आएगा, कार्बन आएगा या सल्फर आएगा। तो इसका राइट आंसर होगा कार्बन। इस दुनिया में कोई भी चीज़ बनी है, इस दुनिया में, इस धरती के ऊपर जो भी चीज़ बनी है वो, सॉरी, इस दुनिया में जो भी चीज़ बनी है वो किससे बनी है? कार्बन से बनी है। किससे बनी है?
कार्बन से बनी है। इस दुनिया में कोई भी चीज़ है, निर्जीव, सजीव, नॉन लिविंग, लिविंग थिंग्स, उसमें कार्बन तो प्रेजेंट होगा ही होगा। तो कार्बन के बगैर किसी भी कंपाउंड की कल्पना नहीं की जा सकती। तो आपको ये क्वेश्चन भी अच्छी तरह समझ में आ गया, इसका राइट आंसर आएगा कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Oxalic acid is found in. Oxalic acid किस में पाया जाता है? ऑक्सैलिक एसिड किस में पाया जाता है? इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो ऑक्सैलिक एसिड एक प्रकार का अम्ल होता है, ऑक्सैलिक अम्ल, जिसको दुर्बल अम्ल कहा जाता है। कार्बनिक अम्ल होते हैं ये, दुर्बल अम्ल, वीक एसिड, कार्बनिक एसिड होते हैं। ऑक्सैलिक अम्ल किस में पाया जाता है तो आपको बताना है। पहला ऑप्शन क्या है? विनेगर। विनेगर, विनेगर होता है सिरका। सिरका आप जानते हो जो सॉस वगैरह बनते हैं, जो उसमें यूज होता है विनेगर। ऑरेंज, ऑरेंज में होता है, स्पाइनच पालक में होता है, लेमन नींबू में होता है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर आएगा जो ऑक्सैलिक अम्ल होता है वो पालक में पाया जाता है, पालक और टमाटर में। आपको याद रखना है, टोमेटो और स्पाइनच, पालक और टमाटर दोनों में क्या पाए जाते हैं? ऑक्सैलिक एसिड पाए जाते हैं। ऑरेंज में नहीं होता, विनेगर में भी नहीं होता, लेमन में भी नहीं होता। तो होते क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या होते हैं। आपको अच्छी तरह पता होना चाहिए कि विनेगर है वो किस में होता है? विनेगर होता है एसिटिक एसिड में। एसिटिक एसिड होता है ना, एसिटिक एसिड है वो एसिटिक विनेगर के अंदर कौन सा एसिड होता है? एसिटिक एसिड होता है, आपको याद रखना है। ऑरेंज में होता है सिट्रिक एसिड और लेमन में भी होता है सिट्रिक एसिड, आपको ये भी याद रखना है। तो ऑक्सैलिक अम्ल किसका आएगा? ऑक्सैलिक अम्ल का आंसर आएगा, ऑक्सैलिक अम्ल किस में पाया जाता है? पालक के अंदर। आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। What is the formula of ethanol? What is the formula of ethanol? Ethanol का फॉर्मूला क्या है? एथेनॉल क्या होती है? अल्कोहल होती है। अल्कोहल शराब होती है, जिसको शराब बोलते हैं। अल्कोहल, अल्कोहल एथेनॉल होती है जो जनरली यूज होती है। तो उसका फॉर्मूला बताना है आपको। तो क्या आएगा? C H O, C two H five O H, C H three O H, none of these. तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपको बताना है। इसका राइट आंसर आएगा C two H five O H. C two H five O H ethanol का फॉर्मूला होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि थर्ड ऑप्शन भी सही है, नहीं ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये मैथेनॉल का फॉर्मूला होता है। ये किसका फॉर्मूला होता है? मैथेनॉल का। मैथेनॉल का फॉर्मूला होता है सी एच थ्री ओ एच और एथेनॉल का फॉर्मूला होता है C two H five O H. Ethanol methanol chemical name है, IUPAC नेम है, लेकिन कॉमन नेम की बात करें, साधारण नाम की बात करें तो एथेनॉल का होगा इथाइल अल्कोहल। क्या बोलेंगे एथेनॉल को? इथाइल अल्कोहल। आपको याद रखना है, इथाइल अल्कोहल आएगा। और ये होता है C S three O H methanol का, तो इसको बोलेंगे मिथाइल अल्कोहल। आपको ये क्वेश्चन भी अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। सी एच ओ किसका होता है symbol? C H O aldehyde का सिंबल होता है। सी एच ओ किसका सिंबल होता है? एल्डिहाइड का। मैं प्रत्येक क्वेश्चन के ऑप्शन की डिटेल बता रहा हूँ, इतने अच्छे तरीके से बता रहा हूँ कि आपको, आप कभी भी ये क्वेश्चन को ना भूलें। आपको मात्र कम से कम क्वेश्चन करवाए जाएंगे और उनको डिटेल से समझाया जाएगा। आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक, कमेंट करें। अब जितने भी क्वेश्चन है वो करेक्ट गुरु चैनल पे बताए जा रहे हैं, आप हमारे चैनल्स को अपडेट करते रहें, देखते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the formula of propane? Propane का फॉर्मूला क्या है? प्रोपेन का फॉर्मूला आपको बताना है। तो प्रोपेन का फॉर्मूला होगा प्रोपेन का फॉर्मूला क्या होगा आप बताओ, सी एच फोर होगा, सी टू एच सिक्स होगा, सी थ्री एच एट होगा, सी फोर एच टेन होगा। तो प्रोपेन का फॉर्मूला होता है सी थ्री एच एट। प्रोपेन का फॉर्मूला क्या होता है, C S C three H eight. अब मैं बताता हूँ और फॉर्मूले किस किस के हैं। सी एच फोर किसका फॉर्मूला होता है, मीथेन का। मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर। ये होता है इथेन का, सी टू एच सिक्स किसका होता है, इथेन का। और थर्ड ऑप्शन है वो होता है प्रोपेन। प्रोपेन अभी मैंने आपको बता दिया जस्ट। और ये होता है ब्यूटेन का, सी फोर एच टेन होता है किसका, ब्यूटेन का। आपको ये चारों फॉर्मूले अच्छी तरह याद रखनी है। पहला है मीथेन का, पहला ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन है इथेन, थर्ड ऑप्शन है प्रोपेन और चौथा ऑप्शन है ब्यूटेन्स। आपको ये क्वेश्चंस अच्छी तरह याद रख लेना है, किसी भी तरीके से एग्जामिनर क्वेश्चंस आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, methanol is also known as. Methanol को किस नाम से जाना जाता है? मेथेनॉल को किस नाम से जाना जाता है? अभी जस्ट थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, मेथेनॉल को मिथाइल अल्कोहल भी कहते हैं। मेथेनॉल को क्या कहते हैं? Methyl alcohol. मिथाइल अल्कोहल एक कॉमन नेम है, इसको ग्रीन अल्कोहल कहा जाता है, वुड अल्कोहल कहा जाता है, या स्टीम अल्कोहल कहा जाता है, या नन ऑफ दीज। इसका राइट आंसर क्या आएगा आप बता सकते हैं इसका राइट आंसर? तो आप राइट आंसर बताएं कि मेथेनॉल को किस नाम से जाना जाता है। इसका राइट आंसर आएगा वुड अल्कोहल के नाम से। वुड अल्कोहल के नाम से क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये लकड़ी से बनाई जाती है। वुड मीन होता है लकड़ी, ये लकड़ी से बनाई जाती है, इसीलिए मेथेनॉल को wood alcohol, wood spirit alcohol के नाम से जाना जाता है। यह बहुत जहरीली शराब होती है। मेथेनॉल या मिथाइल अल्कोहल बहुत ही जहरीली शराब होती है। इसको पीने से व्यक्ति की तुरंत मृत्यु हो सकती है, क्योंकि यह लीवर में जाकर मेथेनॉल पदार्थ बनाती है जो कि जहर का काम करता है। लीवर मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, वो डाइजेस्ट सिस्टम का हिस्सा है। वैसे मैं जनरली आपको डिटेल बता रहा हूँ, अच्छे तरीके से क्वेश्चन बता रहा हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण नहीं है। Natural polymer are not example. Natural polymer कौन से होते हैं? जो नेचुरल मिलते हैं, धरती से मिलते हैं। पॉलीमर होते हैं जो नेचुरल रूप से मिलते हैं। पॉलीमर होते हैं जब एक लख से मोनोमर से पॉलीमर बनते हैं। तो नेचुरल पॉलीमर का एग्जाम्पल नहीं है। पहला ऑप्शन है ऊन, ऊल है, बिल्कुल है, नेचुरल पॉलीमर है। सिल्क रेशम भी है, कॉटन कपास भी है। नायलॉन नहीं है, नायलॉन इंसान का बनाया हुआ है, कृत्रिम रेशा। नायलॉन के रस्से देखे होंगे जो चट्टानों पे चढ़ने के लिए यूज होते हैं, चट्टानों में माउंट एवरेस्ट पे जो नायलॉन के रस्से ले जाते हैं, क्योंकि ये बहुत मजबूत होते हैं। और यह एक कृत्रिम रेशा है। कृत्रिम रेशा मतलब आर्टिफिशियल फाइबर जिसको इंसान बनाता है लैब में, केमिकल से बनाया जाता है। तो नेचुरल पॉलीमर क्या नहीं है, तो इसका राइट आंसर आएगा नायलॉन। कपास, रेशम और ऊन तीनों नेचुरल पॉलीमर है। आपको ये क्वेश्चन भी अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which chemical are used in which chemical are used in fruits. ऐसा कौन सा केमिकल है जो फ्रूट्स फल को पकाने में, फल पकाने में कौन सा रसायन प्रयोग होता है? तो सोडियम क्लोराइड, कैल्शियम कार्बाइड और पोटासियम क्लोराइड और नन ऑफ दीज. इसका राइट आंसर क्या आएगा? Which chemical are used in fruits, fruits के अंदर कौन सा केमिकल यूज किया जाता है? तो आपको बताना है सोडियम क्लोराइड इसका बिल्कुल गलत आंसर है। कैल्शियम कार्बाइड आएगा इसका राइट आंसर, आपको अच्छी तरह याद रख लेना है। पोटासियम क्लोराइड भी नहीं आएगा, नन ऑफ दीज भी। तो आपको राइट आंसर पता होना चाहिए, इसका राइट आंसर आएगा कैल्शियम कार्बाइड। अब आप सोच रहे हो कैल्शियम कार्बाइड का फॉर्मूला क्या होता है, तो सी ए सी टू C A C two, C A C two किसका फार्मूला होता है? कैल्शियम कार्बाइड का। यह एक ऐसा केमिकल है जो फ्रूट्स को पकाने में मदद, फ्रूट्स को पकाने में काम आता है। फलों को पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड एक केमिकल डाला जाता है, तब फ्रूट्स पकाए जाते हैं आज के टाइम के अंदर। वैसे नेचुरल भी फ्रूट्स पकाए जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो मार्केट के अंदर जो सीज-, सीजनल फ्रूट्स आते हैं वो तो क्या होते हैं, नेचुरल बनते हैं। और जो विदाउट सीजनल, जैसे मतलब किसी भी टाइम किसी भी सीजन में आ सकते हैं, तो वो होते हैं कृत्रिम रूप से पकाए गए फल। तो कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड केमिकल का यूज किया जाता है फलों को पकाने के लिए। उन फ्रूट्स को कभी भी नहीं खाना चाहिए, एज ए हेल्थ टिप्स है एक प्रकार से, उन फ्रूट्स को कभी भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि वो बॉडी के लिए नुकसानदायक साबित हो सकते हैं। नेक्स्ट, अभी इसमें सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला बता देता हूँ। सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला होता है N A C L। Calcium carbide का मैंने बता दिया C A C two, C A C two, और पोटासियम क्लोराइड का होता है के सी एल, पोटासियम क्लोराइड का होता है के सी एल। आपको तीनों फॉर्मूले मैंने बता दिए। जितने भी क्वेश्चन है वो करेक्ट गुरु चैनल पे बताए जा रहे हैं। उम्मीद आपको वीडियो क्लासेस बहुत ही अच्छा लग रहा होगा। स्पेशल क्लास है ये, एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चंस करवाए जाएंगे अब आने वाले टाइम में, जब तक एग्जाम नहीं होगा आपका। आपके साइंस में साठ मार्क्स की साइंस आएगी, साठ के साठ आपके क्वेश्चंस अच्छी तरह से परफेक्ट हो जाओगे आप जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा। तो आपको हमारे चैनल को अपडेट करते रहना है, देखते रहना है। और आज के बाद में जितने भी आपको पीडीएफ वगैरह मिलेंगे जो वो टेलीग्राम लिंक पे मिलेंगे, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। इसके डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक दे दिया जाएगा और पीडीएफ जो पीडीएफ वहाँ से प्राप्त करें और करेक्ट गुरु चैनल को सब्सक्राइब करें। ये ये लास्ट क्वेश्चन है, इसका आप आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। वैसे मैं आपको जनरली बता दूं, what is formula of carbon monoxide. Carbon monoxide का फॉर्मूला क्या है, इसका आप मुझे आंसर देना ही पड़ेगा क्योंकि ये बहुत ही टफ क्वेश्चन है। What is formula of carbon monoxide, carbon monoxide का फॉर्मूला क्या है? आपको ऑप्शन में दिखाई दे रहा है सी ओ टू, बिल्कुल गलत है। कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला होता है ये, ये नहीं होगा बिल्कुल भी। अब आप दो क्वेश्चन में, दो ऑप्शन में सस्पेंस आ गया आपको, एक तो सी ओ और एक सी ओ, दोनों सेम है, सेम नहीं है, इसमें कंफ्यूज होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। जो सी ओ है वो किसका फॉर्मूला है, सी बड़ा ओ, ओ छोटा। हमेशा याद रखना कोई भी एलिमेंट का पहला अक्षर बड़ा और दूसरा अक्षर क्या होगा, छोटा होगा। पहला अक्षर बड़ा और दूसरा अक्षर क्या होगा, छोटा होगा, वो तो क्या कहलाएगा, एलिमेंट। तो यहाँ पर ये सी ओ है वो क्या है, एलिमेंट है, ना कि गैस है। और कार्बन मोनोऑक्साइड एक प्रकार से गैस है, आपको याद रखना है। तो ऑप्शन क्या आएगा, सी ओ। सी ओ का मतलब होता है सी बड़ा ओ बड़ा, तो दोनों क्या हो गए, कैपिटल हो गए, तो ये एलिमेंट नहीं है, ये गैस है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मूला ये होगा। थर्ड ऑप्शन कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मूला होगा। लेकिन ये सीओ, अब आप सोच रहे होंगे ये सीओ क्या है, फिर ये सीओ कोबाल्ट का सिंबल है। कोबाल्ट आपने सुना होगा, कोबाल्ट एक मेटल होती है जिसे चुंबक चिपक जाती है, तो ये कोबाल्ट का है। कभी भी कंफ्यूज मत होना, बहुत ही गजब का क्वेश्चन है एग्जामिनर की दृष्टि से। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मूला आप याद रखना सीओ, सी बड़ा ओ बड़ा, ये इसमें कंफ्यूज मत होना, एक जैसे नहीं है।
अभी इसमें पहला अक्षर तो क्या है, बड़ा है, दूसरा अक्षर छोटा है, इसमें पहला अक्षर बड़ा है और दूसरा अक्षर बड़ा है, तो दोनों बड़े होंगे तो वो क्या होगी, गैस होगी। और जिसका पहला अक्षर बड़ा और दूसरा अक्षर छोटा होगा वो एलिमेंट होंगे। कोई भी आप उठा लो, C A N A A G, ये सभी एलिमेंट है, सिल्वर, सोडियम, कैल्शियम। अब आप समझ गए होंगे अच्छी तरह से, तो इसका राइट आंसर आएगा कार्बन मोनोऑक्साइड, मतलब थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर आएगा। और कार्बन मोनोऑक्साइड एक दम गोटू गैस है। दम गोटू गैस का मतलब होता है मानव शरीर में हार्ट अटैक लाने का काम यही गैस करती है, क्योंकि ये मानव शरीर के ब्लड के अंदर जो ऑक्सीजन है उसकी सप्लाई को रोक देती है, जिसके कारण हार्ट अटैक आता है। दम गोटू गैस क्यों बोलते हैं? क्योंकि कोयले की खान में जो बच्चे काम करते हैं वो इसी गैस की वजह से मर जाते हैं, तो कार्बन मोनोऑक्साइड की वजह से मर जाते हैं। तो ये थे करेक्ट गुरु चैनल पे आज की क्लास, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास थी। आगे ऐसे ही क्लासेस चलती रहेगी, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.